Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज आपका geometry का पार्ट टू है। क्या है दोस्तों? पार्ट टू। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि जब तक आप पहला पार्ट ना देख लें, इस पार्ट टू को मत देखना। पार्ट वन को आप देख लेंगे तभी इस पार्ट टू के क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि पार्ट वन में हमने पूरा बेसिक बताया है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा कोई बात नहीं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा पार्ट वन का, तो लिंक पे क्लिक करके उस पार्ट को जरूर देख लें। और जिन्होंने पार्ट वन देख लिया है वो इस पार्ट टू के सवालों को बहुत आसानी से समझ जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, यदि किसी कोण का पूरक कोण उसके संपूरक कोण का एक चौथाई है तो कोण क्या होगा? देखिए भाई, पूरक कोण, पूरक, पूरक कोण, पूरक कोण क्या होता है? 90 में से माइनस कर देंगे x को, जो हमारा x कोण है उसे हम माइनस कर देंगे, पूरक कोण बचेगा। और फिर दे रखा है संपूरक कोण, संपूरक कोण, संपूरक कोण क्या होता है भाई? संपूरक कोण होता है 180 डिग्री, उसमें से आप माइनस कर देंगे कोण x को, ये संपूरक कोण हो जाएगा। लेकिन आपसे पूछा क्या उसने? पूरक कोण और संपूरक कोण एक चौथाई है, यानी कि इस पूरक कोण संपूरक कोण का एक चौथाई है। तो हमारा पूरक कोण कितना है? 90 माइनस 90 माइनस कोण x, ठीक है, बराबर संपूरक कोण कितना है? 180 माइनस कोण x, इसका कितना है भाई? एक चौथाई है, एक चौथाई। चलिए चार का मल्टीप्लाई हो जाएगा इससे, चार निम छत्तीस और एक ये जीरो, यानी कि 360 माइनस चार का मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो चार एक्स, ठीक है, बराबर 180 माइनस कोण एक्स। अब देखिएगा ये माइनस का चार एक्स बराबर के इधर आएगा तो प्लस का चार एक्स, प्लस के चार में से एक एक्स घट जाएगा, चार में से एक एक्स घट गया तो तीन एक्स बचा। अब ये 180 इधर जाएगा, देखिए इधर प्लस का है, इधर आके माइनस का, तो 360 में से 180 माइनस हो जाएगा तो 180 ही बचेगा। तीन से कट जाएगा 180, तीन छिंग अठारह और एक ही जीरो साठ बार में, यानी कि x की वैल्यू आपकी कितनी निकल के आ जाएगी? 60। 60 आपके सवाल का बिल्कुल सही ऑप्शन है, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि दो संपूरक कोणों के बीच का अंतर 44 है तो इनमें से एक कोण है। बहुत अच्छा सवाल। देखिए मैं यहां पे एक चीज आपको लिख देता हूं ताकि आपको हमेशा के लिए याद रहे। संपूरक, संपूरक का योग, संपूरक का योग हमेशा याद रखना, संपूरक का योग हमेशा x plus Y बराबर 180 डिग्री होगा। संपूरक का जो योग होगा वो हमेशा x plus Y बराबर 180 होगा। ठीक है, चलिए x plus Y बराबर 180 होगा, लेकिन हमसे उसने अंतर दे दिया है 44। योग तो हमें पता है इतना होता है, संपूरक का योग हमें मालूम है इतना होता है, लेकिन हमसे क्या करा अंतर, यानी कि x और y का अंतर दे रखा है हमें 44। अब ये सवाल सॉल्व नहीं होगा क्या, बताइए? प्लस का y minus का y cut जाएगा, x और x 2x बराबर 180 में जोड़ दो 44, तो ये हो जाएगा 224। टू से कटा देंगे, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो दुने का चार, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई चार। अब x की समीकरण, x का जो वैल्यू है समीकरण फर्स्ट में रख दो चाहे टू में रख दो, लेकिन हमको इतना पता है कि x का वैल्यू हमारा 112 है, x का मान 112 है। अब 112 में कितना जोड़ें कि हमारे 180 हो जाए, तो 180 में से 112 को घटा दो, अड़सठ बचेगा। ठीक है, 112 और अड़सठ मिलकर के कितना होता है, 180 होता है कि नहीं? तो y की वैल्यू हमारी कितनी है, अड़सठ है। यानी कि हमसे पूछ रहा उनमें से एक कोण क्या होगा, एक कोण तो होगा होगा हमारा 112 का और एक कोण होगा हमारा अड़सठ का, लेकिन 112 तो दिया नहीं गया है, यानी कि पहला कोण नहीं दिया गया, दूसरा कोण दिया गया अड़सठ। बी ऑप्शन, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। भाई एक ही कोण तो देगा एग्जाम में, ऑप्शन में एक ही कोण तो देगा, अब जो कोण आसानी से निकल के आ जाए उसे तो देगा नहीं, इसीलिए उसने दूसरा कोण दिया है जो कि हमारा अड़सठ डिग्री का है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, चित्र में रेखा P व R बिंदु O पर प्रतिच्छेद करती हैं, यदि x की वैल्यू 45 डिग्री तो y z u के मान ज्ञात कीजिए। Y z u के मान ज्ञात करने के लिए कह रहा है और x की वैल्यू हमारे पास दी गई है 45 डिग्री। ठीक है, इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि जिन बच्चों ने पहला पार्ट नहीं देखा है, पहले पार्ट को देख लेंगे तो इन सवालों को आसानी से बनाते हुए चलेंगे। देखिए अब यहां पर ध्यान से देखिएगा, ये एक रेखा है, ये रेखा एक, ठीक है। अब ये वाला कोण इस पर कितना बनने का, 45 का, और ये पूरा कोण कितने का होता है, 180 डिग्री का, और मैं पूरे को ऐसे मिला दूंगा तो 360 डिग्री का नहीं होता कि पूरे को मिला दूंगा 360 होता है। जब हमारा ये आधा, ये रेखा पर आधा 180 होता है, जिसमें से हमें 45 दिया गया, 180 में से हमें जब 45 दिया गया है, 180 में से हमें 45 दिया गया, 45 माइनस कर दो, जो बचेगा वो दूसरा वाला कोण होगा। 180 में से मैं 45 माइनस कर दूंगा, 135 बचेगा, यानी u की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 135। ये वाला कोण 135 का। जब भाई ये वाला कोण 135 का है तो इसके सामने वाला भी 135 होगा।
जब 45 ये है तो इसके सामने वाला भी 45 होगा। बस सवाल खत्म। पूछा क्या है, Y Z U, Y Z और यू पूछा है। पहले वाई का लिखो 135, फिर जेड का लिखो 45, फिर यू का लिखो 135। सवाल खत्म। 135, 45, 135, 135, 45, 135, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। जिन बच्चों ने पहला पार्ट देखा है उसके बाद इसको देख रहे हैं तो आसानी से सब कुछ समझ में आ रहा होगा, क्योंकि ये रेखाएं सब कुछ मैंने बता दिया है उसी वीडियो में। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, दी गई आकृति में ए बी के ऊपर बार बराबर सी डी के ऊपर बार बराबर ई एफ के ऊपर बार। देखिए ये जो साइन होता है ना, ये बराबर का होता है। यहां पे ये जो साइन है ना, ये बराबर का साइन होता है, इसे ध्यान रखना, ठीक है। अब इतनी बड़ी बड़ी आकृतियों को देख के बहुत सारे बच्चों का तो दिमाग ही उड़ जाता है, पता नहीं क्या करना है, इस सवाल में क्या दे दिया। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको नहीं पता क्या दे दिया। अब यहां पे देखिए, आपको यहां पे आकृति दे दी, यहां पे कुछ इनकी वैल्यू भी दी गई है। त्रिभुज सी ई एफ बराबर 140, सी ई एफ कहां पर है, सी ई और एफ, ये आपका एफ है, ठीक है, ये ई बन गया है, ये आपका एफ है, ठीक है, एफ। तो सी ई एफ बराबर आपका 140 है, ये वाली वैल्यू, ठीक है, जो दिया गया उसे लिख रहे हैं। ए बी सी बराबर 70 है, ए बी सी ये आपका 70 है, ठीक है, ए बी सी 70 है। बी सी ई एक्स का मान पूछ रहा है, B C E, B C E इसको पूछ रहा है, बी सी इसको पूछ रहा है, ये तो हो गया बी सी डी, पूछ रहा है वो बी सी और ई। अब देखना ध्यान से, ध्यान से देखिएगा, ये एक लाइन है, मैंने ये लाइन बना ली, ठीक है, ये भी एक लाइन है, मैंने ये वाली भी लाइन बना ली, और इस पर क्या हो रहा है, एक तिर्यक रेखा जा रही है, इस तरीके से तिर्यक रेखा ये जाएगी, ये तिर्यक रेखा है। आप रेखा को कितना भी आगे बढ़ा सकते हो इसको, ठीक है, तिर्यक रेखा है। जब इस तिर्यक रेखा पर एक लाइन ये हो गई, एक रेखा ये हो गई, इसमें से बीच में तिर्यक रेखा है, और तिर्यक रेखा ये वाली, ये वाली 70 का कोण बना रही है, ये वाली 70 का। जब ये वाली रेखा 70 का कोण यहां पर बना रही है, याद रखना, जब ये वाली रेखा यहां पे 70 का कोण बना रही है, और ये हमारी आकृति देखो जेड के जैसे दिखाई दे रही है आपको, जेड के जैसे दिखाई दे रही है। जब ये 70 है भाई, तो ये भी 70 नहीं होगी क्या? ये भी 70 होगी कि नहीं होगी? 70 होगी, इतना क्लियर है। लेकिन क्वेश्चन में आपको वैल्यूज दी गई हैं, जो वैल्यूज दी गई हैं आपको अच्छे से पता रहेंगी, ठीक है, जो वैल्यूज आपको क्वेश्चन में दी गई हैं आप उनको ध्यान दीजिए। भाई देखिए ये वाली वैल्यू भी 70 होगी, जब ये 70 है तो ये भी 70 होगी, ठीक है। ये आपके पास 140 है, ये आपके पास 70 है, तो ये पूरी वैल्यू, ये पूरी वैल्यू आपके पास 70 होगी, 70 होगी ये वाली वैल्यू, हमें ये पता लग गया 70 होगी। जिसमें से ये वाली वैल्यू हमको दी गई है, कितनी दी गई है भाई, ये वाली वैल्यू हमें 40 दी गई है क्वेश्चन में, यहां पे हम लिखना भूल गए, लेकिन क्वेश्चन में ये वाली वैल्यू 40 दी गई है। अब देखो सवाल साधारण है, जब ये 70 तो ये भी 70, और 70 में से जब ये 40 है तो ये 30 होगी कि नहीं होगी भाई? ये 30 होगी। बस सवाल खत्म हो गया, पहला ऑप्शन सही जवाब। भाई देखिए मेरी बात का बुरा मत मानिएगा, जब हम क्वेश्चन को नोट करते हैं, आकृतियां बनाते हैं, तो हो सकता है कोई वैल्यू मिसिंग हो जाए, कोई वैल्यू लिखना मिसिंग हो जाए, या कहीं पे ए बी सी डी में गलती हो जाए, हो सकती है भाई, ठीक है। तो इसका आपको माइंड नहीं करना है, लेकिन हम जो चीज आपको बता रहे हैं वो सीखिए, बहुत अच्छे से बता रहे हैं ताकि आपको आगे आने वाले एग्जामों में बहुत अच्छे से मदद मिलेगी। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, नीचे दी गई आकृति में बी डी बराबर ई जी, कोण ए बी सी बराबर 270, ए बी और सी बराबर ए बी सी ये रहा 270 ये वाला, ठीक है 270, ए बी डी बराबर 40, ए बी डी 40 है, ठीक है। एफ सी एच किधर है, एफ, एफ सी ये रहा और एच ये रहा, एच ये नहीं है, ये रहा एच। एफ सी एच बराबर कितना है, 90 डिग्री है। एफ सी एच 90 है, यानी कि एफ सी और एच ये पूरा कितना भाई हमारा, ये 90 है, ये हमारा पूरा 90 है। तो मैं यहां पे किधर इधर लिख देता हूं 90, चलिए यहीं लिख देता हूं 90 है, ठीक है। एफ सी एच ये 90 है। एक्स वाई जेड और पी का मान पूछ रहा है, क्या चार मान पूछ रहा है। देखिए ये आपके पास कितना है 270, अगर आपके पास ये 270 है यहां तक और आप पूरे को अगर मिला देंगे तो 360 होता है ना, ऐसा गोल सर्कल 360 डिग्री का होता है, जिसमें से आपको 270 दिया गया है ये, ठीक है, और 40 दिया गया है। 270 और 40 कितना हो गया, 270 और 40 हो गया 310। तो 360 का होता है पूरा सर्कल, जिसमें से 310 दिया गया है दोनों को जोड़ के, बचा कितना 50, तो x की वैल्यू 50 हो जाएगी, ठीक है। अब देखिएगा जब ये वाली वैल्यू 50 है तो ये वाली वैल्यू भी 50 हो जाएगी, क्लियर, ठीक है। देखिए अब देखिए ये वाला पूरा 90 डिग्री का था और ये वैल्यू 50 हो गई तो y की वैल्यू तो 40 हो जाएगी, तभी तो दोनों को मिला के 90 होगा। इतना क्लियर हो गया ना? जब इतना क्लियर हो गया तो समझो सब कुछ क्लियर है। जब इतना ही क्लियर है तो फिर सब कुछ क्लियर है, आपका सवाल खत्म हो जाएगा यहीं पे। चलिए अब यहां पे इतना वैल्यू हो गया ना, अभी p का मान हमसे और निकालना है। अभी हम क्या करेंगे, p का मान और निकालेंगे। अब देखिएगा ये वाला, ये रेखा है, ये रेखा, इस रेखा पे अगर आप ऐसे बनाओगे तो कितने का बनेगा, 180 का, और पूरा का मिला के 360, आधा 180। अब 180 में से इतना आपको दे रखा है 50, 180 में से आपको दे रखा है 50, तो 50 को माइनस करो, 18 में से 5 जाएगा 13, यानी कि 130, तो ये कितना हो जाएगा, 130 हो जाएगा। P का मान 130। अब पूछा किस किस का था, लिखो x Y Z और P। तो x का मान कितना भाई 50 लिखो, वाई का लिखो, वाई का इधर है, यहां पे हमने निकाला वाई का मान 40 है, जेड का मान 50 है और पी का मान है 130। 50 40 50 130, 50 40 50 130। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। बहुत अच्छे से समझा रहा हूं एक एक पॉइंट ताकि बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है एक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए यदि सी डी बराबर ए बी हो, सी डी बराबर ए बी, सी डी बराबर ए बी हो। ए किधर है यहां पे देखिए, यहां पे फिर से ए लिखना मिसिंग हो गया ना। मैं बता रहा हूं जब क्वेश्चन को नोट किया जाता है तो कोई वैल्यू हो सकती है मिसिंग हो, तो ए बी ये होगा, ठीक है, सी डी ये हो गया, ए बी ये होगा, वाई हो गया, एक्स हो गया, ई हो गया, एफ हो गया। चलो सभी वैल्यूज हो गई। हमें यहां पे बहुत अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। एक्स ये रहा और एक्स का ही मान मेरे हिसाब से यहां पे फाइंड करना रहेगा। चलिए अच्छा सवाल है। अब इतना मैं आपको एक चीज क्लियर करके बता देता हूं कि यहां पे देखो, पहले मैं आपको एक चीज क्लियर करूं, जैसे कि एक रेखा ये जा रही है, मैंने इस रेखा को खींच लिया, एक ये जा रही है, मैंने इसको भी खींच लिया, ये एक तिर्यक रेखा है। तिर्यक रेखा क्या होती है मैंने पहले पार्ट में बताया था। ये एक तिर्यक रेखा है, इस तिर्यक रेखा पे ये अट्ठावन डिग्री का कोण है। जब ये वाला अट्ठावन डिग्री का भाई, तो ये भी अट्ठावन डिग्री का होगा। क्लियर है ना? जब ये अट्ठावन है तो ये भी अट्ठावन होगा। इतना क्लियर करिए पहले। जब ये अट्ठावन तो फिर ये भी अट्ठावन। अब ये अट्ठावन है और इस पूरे को भी हम क्या करेंगे, देखिए आप जब यूं चलेंगे ऐसे करके तो जेड की आकृति बनेगी कि नहीं बनेगी? बिल्कुल बनेगी जेड की आकृति। तो यहां पे देखिए ये अट्ठावन है तो ये भी पूरा मिला के अट्ठावन होना चाहिए, अट्ठावन होना चाहिए कि नहीं? तो अट्ठावन में पहले से बीस दे रखा है, पहले से बीस है तो y का मान कितना हो जाएगा अड़तीस। Y का मान कितना हो जाएगा भाई अड़तीस हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया ना? Y का मान आपका कितना हो गया अड़तीस, और अड़तीस वाला ऑप्शन केवल एक ही है आपके पास, सी ऑप्शन, दो नहीं है, तीन नहीं है, चार नहीं है। जब एक ही ऑप्शन में हमें पड़ता है अड़तीस है तो फिर क्यों इतनी मेहनत करेंगे, दो तीन मिनट और खर्च कर दें। एग्जाम में पास होना है तो टाइम की बचत करनी है कि नहीं? सी ऑप्शन सही जवाब हो गया आपका। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, चित्र में त्रिभुज बी ए सी बराबर तीस है, हमें दे रखा है B A C, B A C बराबर तीस, ठीक है, ए बी सी बराबर पचास, ए बी सी बराबर पचास, ये भी ठीक है, सी डी ई बराबर चालीस, सी डी ई बराबर चालीस है, ये भी ठीक है, ए ई डी ज्ञात करना है, ए ई और डी ये वाला ज्ञात करना हमें, ये वाला, ठीक है, ये कितने डिग्री का है। चलिए आपको एक बात अच्छे से पता है कि कोई भी त्रिभुज हो उसके तीनों कोणों का मान 180 डिग्री होता है, ठीक है, 180, ये एक त्रिभुज है ना, ये वाला ए बी सी एक त्रिभुज है, त्रिभुज के तीनों कोणों का मान 180 डिग्री होता है, जिसमें से 30 डिग्री का ये है, 50 डिग्री का ये, तो बचा कितना भाई 30 और 50 80 हो गया। 180 में से 80 हमें दे रखा है, बचा कितना 100, तो ये वाला कोण 100 डिग्री का हो जाएगा। इतना कंफर्म हो गया भाई, 30 और 50 80 होता है पूरा 180, तो 100 बचा, इसका मतलब ये वाला 100 का हो गया, 100 का हो गया ना। अब ये जो रेखा है, देखिए ये वाली जो रेखा है, इस पर अगर आप पूरा ये ऐसे चक्कर घुमाएंगे तो 180 डिग्री होगा, और पूरा मिलाएंगे तो 360, तो ये आधा 180 का होता है ना, जिसमें से 100 दे रखा ये, तो ये वाला कोण कितने का हो जाएगा, एक अस्सी का हो जाएगा, तभी तो पूरा मिला के 180, इधर 100 का हो गया, ये 80 का हो जाएगा, और ये हमारे पास पहले से 40 है, ठीक है, ये हमारे पास पहले से 40 है। अब इस तरीके का कोण है ए सी डी ई, ये वाला है, ठीक है, इसी का मान पूछ रहा है, ए ई डी, इसका मान पूछ रहा है। अब इसका मान कैसे निकलेगा, इसका मान निकलेगा कि आपने ये वाला 80 और ये वाला 40 जोड़ लेना है, इस वाले मान के बराबर हो जाएगा, तो 80 और 40 कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताइए। 80 और 40 कितना हो जाएगा, ये वाला मान हो जाएगा 120, 120 डिग्री हो जाएगा आपका। किस ऑप्शन में भाई, सी ऑप्शन में। सवाल खत्म। आपसे त्रिभुज का तीनों त्रिभुज का मान नहीं पूछ रहा है, ये मान नहीं पूछा आपसे, अगर ये मान पूछता तो आप इसे भी बता देते। 80 और 40 120 होता है 180 का त्रिभुज, तो ये 60 डिग्री हो जाता, लेकिन ये वाला मान थोड़ी, थोड़ी ना पूछा आपसे, तो ये वाला पूछा है, तो ये वाला मान निकलता है कि दो कोणों का योग बराबर होता है इसके, ठीक है। चलिए आप देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, दी गई आकृति में ए बी बराबर सी ई और बी सी बराबर एफ जी, तो एक्स का मान ज्ञात करो। एक्स का मान ज्ञात करो भाई इसका। बहुत अच्छा सवाल है, बेहतरीन क्वेश्चन कहूंगा मैं इसको, क्योंकि इसमें वैल्यूज भी ज्यादा नहीं है, इसमें आपको वैल्यूज ज्यादा नहीं दी गई, कोई बात नहीं, वैल्यू ज्यादा नहीं है। बहुत सारे बच्चे तो ऐसी आकृतियों देख के डर रहे होंगे, पता नहीं कैसे कैसे सवाल करा रहे हैं आज सर। मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि इस सर्कल को ऐसे घुमाएंगे आप तो ये 180 डिग्री होता है, और पूरा मिलाएंगे तो 360, तो इस आधे का मान कितना होता है 180, जिसमें से 138 दिया गया है, ये 138 का कोण है ना, 138 दिया गया है तो 138 हटा दो, जो बचा हुआ है वो हमें पता लग जाएगा। तो घटा दो, 10 में से 8 जाएगा 2, इधर बचा 7, 7 में से जाएगा 3, तो बचेगा 4, 1 में से गया 0, यानी कि 42 डिग्री। ये वाला कोण कितने का होगा भैया, 42 डिग्री का। ये हमें पता लग गया ना, ये 42 का। अब देखो ये क्या है, तिर्यक रेखाएं, जब ये 42 डिग्री तो ये भी 42 डिग्री, यानी कि एक्स का मान 42। सी ऑप्शन प्रश्न का सही जवाब हो गया। क्लियर होना चाहिए आंसर सभी को। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला सवाल है, नीचे दी गई आकृति में ए बी बराबर सी डी और डी ई बराबर बी एफ, तब एक्स का मान ज्ञात करें। इस एक्स का मान हमको पता करना भाई क्या रहेगा, इस एक्स का मान चलो पता करेंगे। हमको यह तो पता है ना कि कोई भी त्रिभुज हो उसका योग 180 होता है। कितना होता है? 180 होता है, इतना तो हमें पता है। अब 180 में से एक कोण 40 का है, दूसरा 85 का है, तो 40 और 85 मिलकर के हो गया 125। तो 180 में से 125 घटा दूंगा, जो बचेगा वो मेरा तीसरा वाला कोण होगा। घटा दो भाई, 10 में से 5 जाएगा 5, 7 में से 2 जाएगा तो 5, यानी कि 55। ये वाला कोण मेरा 55 डिग्री का रहेगा, ठीक है। ये वाला कोण मेरा 55 डिग्री का है। अब देखो ये वाला मेरा कोण 55 डिग्री का है, ये मेरी तिर्यक रेखा है, ये वाली मेरी तिर्यक रेखा है, लेकिन हम क्या करेंगे, पूरा घुमाएंगे। अब मुझे पता है कि ये वाली रेखा पे, इस वाली रेखा पे मैं ये घुमाऊंगा पूरा आधा 180 डिग्री होगा, और पूरा मिलाने पे क्या होता है 360, तो ये तो आधा ही है ना, तो ये 180 हो गया, 180 हो गया, जिसमें से 85 हमें दिया गया है। 180 में से 85 हमारे पास है, उसे माइनस कर दो, जो बचेगा वो हमें दूसरे कोण की वैल्यू हमें पता लगेगी। चलो 180 में से मैं 85 घटा दूंगा तो 95 हो जाएगा, 95 हो गया ना, 95। अब देखना जब मेरे पास ये वाला कोण 40 है तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा, ये वाला भी 40 हो जाएगा, ठीक है, ये वाला 40 हो गया। अब 95 में से ये वाला मेरा कितना था 55, ये वाला मेरा कितना था, ये भी 55 हो जाएगा, तो 40 और 55 95 हो गया। मैं आपको पूरा एक एक पॉइंट क्लियर करके बता रहा हूं। अब यहां पे आपसे कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए भाई, यहां पर आपसे अब कोई भी गलती नहीं। इसकी वैल्यू पूछ रहा है भाई, इसकी वैल्यू पूछ रहा है क्या होगी। अब आपसे यहां कोई भी गलती मत कर देना। अब मुझे इसका आंसर आप बता दीजिए क्या होगा, बता दोगे भाई? इसका आंसर आप मुझे बता दोगे या नहीं बता पाओगे? बोलिए। ये पूरा होता है कितना, 180, ये मेरे पास कितना 85, ये मेरे पास कितना 40, 40 ही तो है, ये वाला मेरे पास 85, ये 40। अगर मैं 85 और 40 इतना जोड़ूंगा, इसको थोड़ी ना जोड़ूंगा। अब मैं इसको आगे भी तो बढ़ा सकता हूं, इस वाली रेखा को, रेखा को तो कितना भी आगे बढ़ा लो, कितना भी आगे बढ़ा लो, तो मुझे पता है इस तरीके से मैं बढ़ा सकता हूं, इसको आगे बढ़ा सकता हूं कि नहीं। अब देखना मेरा ये वाला कोण, ये वाला इस वाले कोण के बराबर है कि नहीं, क्योंकि देखो मेरे पास इस तरीके से रेखा आ रही है, इस तरीके से उल्टा जेड बनना, ये मान लो बस आप इस तरीके से आप देखेंगे तो उल्टा जेड बनना, उल्टा जेड बनना है कि नहीं बनना, ध्यान से देखिए उल्टा जेड। अब इस उल्टे जेड में ये वाली वैल्यू जो मेरी होगी वो ये वाली होगी, तो ये वाली वैल्यू मेरी कितनी है 85 और 40 125 है, तो ये वाली भी 125 होगी। सवाल खत्म हो गया भाई, सी ऑप्शन सही जवाब है। मिल गया सभी को सही आंसर। अब देखते हैं अगला सवाल।
अगला प्रश्न है, नीचे दिए चित्र में ओ ई बराबर बी डी थीटा का मान ज्ञात करें। ये जो थीटा है ना यहाँ पे, इसका मान हमें ज्ञात करना है। देखिए बहुत अच्छा सवाल है ये, ऐसे सवाल बार बार आपको देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में। और आज जो मैं geometry करा रहा हूं वो पहले पार्ट पे अगर आपने ज्यादा फोकस किया रहेगा तो मैंने पहले ही बोला था कि दूसरा पार्ट आपको आसानी से मिल जाएगा, आसानी से समझ में आएगा। फिर दूसरा पार्ट देखोगे तो तीसरा आसानी से समझ में आएगा, तीसरा देखोगे तो चौथा पार्ट आसानी से समझ में आएगा। अब ये जो सवाल है, मैं सोच रहा था एक सवाल आपको होमवर्क के लिए दे दूं, लेकिन मुझे ये ऐसा लगा शायद आपसे नहीं होगा। अब देखो मुझे इतना पता है कि ये वाला कोण, ये जो बी कोण है ना, बी, ये वाला कोण आपको 236 डिग्री का है, और ये मैं पूरा मिला दूंगा तो कितना हो जाएगा, 360 का हो जाएगा। अब 360 में से 236 मेरे पास दिया गया तो उसे माइनस कर दूंगा, जो बचेगा वो मेरे पास मिल जाएगा। तो 360 में से 236 माइनस कर दूं, 10 में से 6 जाएगा 4, 5 में से 3 जाएगा 2, और दो तीन में जाएगा एक, 124 कोण बचा। तो ये मेरे पास पूरा है 360 का था, जिसमें से 236 है, तो ये मेरे पास 124 बचा। ठीक, अब देखना, ध्यान रखना कि देखो जैसे ये वाली लाइन इस पॉइंट से आगे बढ़ी हुई है तो इस वाली लाइन को भी मैं इस पॉइंट से आगे बढ़ा सकता हूं कि नहीं बढ़ा सकता हूं। तो देखो यहां पे ये तिर्यक रेखा है, ये तिर्यक रेखा है। तिर्यक रेखा में क्या होता है, जब ये वाला 180 डिग्री, 138 डिग्री का कोण है तो ये भी कोण 138 डिग्री का होगा। अगर मैं इस तिर्यक रेखा को और आगे बढ़ाता हूं ऐसे, और इस लाइन को और आगे बढ़ाता हूं ऐसे, तो यहां पे भी जो कोण बनेगा वो भी 138 डिग्री का ही बनेगा। ये इसका मतलब होता है। अब आपको ये बात भी अच्छे से पता है कि ये जब 138 डिग्री हो गया, अगर मैं इस पूरे को मिलाऊंगा ऐसे तो 180 डिग्री, और पूरा मिलाऊंगा तो 360, ये आधा 180 होता है, आधा होता है 180, जिसमें से हमारे पास दिया गया है 138, तो बचा कितना, 10 में से 8 जाएगा 2, 7 में से 3 जाएगा 4 और 42, यानी कि इतना कोण, ये वाला जो ये मेरे पास 42 है, ये मेरे पास कितना निकल के आ गया भैया, ये मेरे पास 42 निकल के आ गया। अब देखना ये एक त्रिभुज है, ये एक त्रिभुज है, और त्रिभुज के तीनों कोणों का मान 180 डिग्री होता है। कितना होता है तीनों कोणों का मान, 180 डिग्री होता है, जिसमें से दो कोणों का मान है मेरे पास 124 और 42। पहले इसको जोड़ लूं, कितना हो जाएगा, 6 6 1, यानी कि दो कोण का मान मेरे पास कितना है 166, और तीनों कोणों का 180, तो 180 में से 166 घटा दूं, जो बचेगा वो मेरे तीसरे कोण का मान होगा, यानी कि थीटा का। 10 में से 4 जाएगा, 6 जाएगा 4, 7 में से 6 जाएगा 1, 1 में से 1 जाएगा 0, यानी कितना बचा 14। तो मेरा थीटा का मान कितना भाई 14 है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। दोस्तों फिर से बोलूंगा कि जो बच्चे तैयारी करने कोचिंग सेंटर नहीं जा पाते हैं उनके लिए वीडियो शेयर कर दीजिए प्लीज, और हमारी मेहनत के लिए एक लाइक कर दीजिए, बस इतना काम कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।